ऐश्वर्या राय हो गई फेल, कटरीना कैफ भी भरने लगी पानी। रातों रात शाहरुख खान की इस हीरोइन ने हासिल कर ली ऐसी उपलब्धि। बॉलीवुड से लेकर साउथ की अभिनेत्री को लग गई मिर्ची। कभी सरकार के खिलाफ किया था प्रदर्शन, बन गई थी कुछ लोगों के लिए दुश्मन। भारत की वो अभिनेत्री आज पूरी दुनिया में कर रही है भारत का नाम रोशन। इस मामले में बन गई भारत की पहली लेडी, जिसकी फिल्म का हुआ था जबरदस्त बॉयकॉट, जिसको बताया गया था देश का गद्दार। आज इस अभिनेत्री ने गाड़ दिया भारत का पूरी दुनिया में झंडा। पूरा देश करने लगा इस अभिनेत्री को सैल्यूट। अगर बॉलीवुड में बादशाह शाहरुख खान है, अगर शाहरुख खान का डंका पूरी दुनिया में बजता है, अगर शाहरुख खान भारत को कोने कोने में पहचान दिलवाते हैं, तो वही बॉलीवुड में एक ऐसी अभिनेत्री है जिसने ऐसी उपलब्धि हासिल की जिसे देखकर साउथ की बड़ी से बड़ी सुपरस्टार हीरोइनों का माथा ठनक गया। बॉलीवुड की सबसे खूबसूरत अभिनेत्री कही जाने वाली ऐश्वर्या राय भी उनके सामने फेल हो गई हैं। कटरीना कैफ भी उनके सामने गर्दा हो गई। इस हीरोइन का भारत में जबरदस्त विरोध हुआ, उनकी फिल्म का बॉयकॉट हुआ, लेकिन इस हीरोइन ने कभी हार नहीं मानी और आज पूरी दुनिया में अपना डंका बजा रही है। क्योंकि दुनिया इतनी छोटी नहीं और बॉलीवुड इतना बड़ा नहीं, इसलिए बॉलीवुड की कोई हीरोइन अगर इंटरनेशनल लेवल पर कोई बड़ी उपलब्धि हासिल करती है तो यह भारत के लिए गर्व की बात है। जिस हीरोइन को बॉलीवुड में काम नहीं मिल रहा था, जो हीरोइन बिल्कुल धाकड़ है, जो इंसाफ के लिए लड़ जाती है, जो पैसों के लिए नहीं बल्कि लोगों के लिए जीती है, जो अपने काम को पूजा करती है, आज उस हीरोइन ने पूरे देश का सीना गर्व से चौड़ा कर दिया। वो हीरोइन कोई और नहीं बल्कि दीपिका पादुकोण है। अब आप सोच रहे होंगे कि दीपिका पादुकोण ने ऐसा कौन सा तीर मार दिया जिसकी वजह से दीपिका पादुकोण की चारों तरफ चर्चा हो रही है। तो बस एक मिनट का समय दीजिए, सब कुछ हम आपको विस्तार से बताएंगे और जैसे ही आप जानेंगे आप भी दीपिका को सैल्यूट करेंगे, क्योंकि दीपिका पादुकोण ने जो उपलब्धि हासिल की वो आज तक किसी ने हासिल नहीं की थी। बता दें कि बॉलीवुड सुपरस्टार दीपिका पादुकोण हॉलीवुड में भी अपना जलवा बिखेर चुकी हैं। अब दीपिका पादुकोण के नाम एक और बड़ी उपलब्धि जुड़ गई है। दीपिका पादुकोण को हॉलीवुड मैगजीन डेडलाइन ने 2024 की ग्लोबल डिस्पोर्टर्स की लिस्ट में शामिल किया है। दीपिका पादुकोण भारत से इकलौती सेलिब्रिटी हैं जिनका नाम इस लिस्ट में शामिल किया गया। दीपिका पादुकोण के साथ इस लिस्ट में हॉलीवुड सितारों को जगह दी गई। Hollywood celebrity Eva Longoria, Uma Thurman और ली सुंग जिन का नाम भी इस लिस्ट में शामिल है। दीपिका ग्लोबल डिस्पोर्टर्स लिस्ट में मौजूद एकमात्र इंडियन स्टार हैं जो वर्ल्ड स्टेज पर पोजीशन को कंफर्म करता है। दीपिका को इस मौके पर रैकेट टू रॉकेट इंडिया की सरप्राइज सुपरस्टार जो हर बाधाओं और वर्जनाओं को तोड़ने के मिशन पर हैं, के रूप में इंट्रोड्यूस किया गया। दीपिका ने बीते दो साल में हिट फिल्में दी हैं। पिछले कुछ सालों में उन्होंने लगातार दुनिया के सबसे प्रमुख प्लेटफॉर्म पर इंडिया को रिप्रेजेंट किया। दीपिका का बॉलीवुड से लेकर ग्लोबल सुपरस्टार बनने तक का सफर कई माइलस्टोन से भरा हुआ है। दीपिका ऑस्कर और बाफ्टा में एक प्रेजेंटर के रूप में स्टेज पर दिखाई दे चुकी हैं। उन्होंने कांस फिल्म फेस्टिवल में जूरी मेंबर के रूप में काम किया और टाइम मैगजीन के कवर स्टार के रूप में फीचर हो चुकी हैं, जो उनके कई रिमार्केबल मोमेंट्स में से एक है। इसके अलावा दीपिका ने फीफा वर्ल्ड कप ट्रॉफी का अनावरण करने वाली पहली भारतीय महिला बनकर इतिहास रचा था। इस खास उपलब्धि पर दीपिका पादुकोण ने कहा, बेशक एक फिल्म की सफलता बॉक्स ऑफिस नंबर और अवार्ड्स जरूरी हैं, लेकिन मेरे लिए लोगों के साथ बिताया गया वक्त और फिल्म सेट पर अनुभव सबसे ज्यादा मायने रखता है। ये दीपिका के सिनेमा के लिए प्यार और इंडस्ट्री में टीम वर्क के लिए सम्मान को दर्शाता है, क्योंकि वो एक प्रोड्यूसर और एक एक्टर दोनों ही हैं।